नमश्कार स्ट्रीट वर्ज निउस में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ प्रतिमा साथ सीता मरी महर्जी वालमी की तपो स्थली एवं लौकुस कुमारों की जन्म स्थली त्रेता युग में माता सीता की शर्न स्थली 88,000 रिशी मुनियों की तप स्थली एवं स्रिष्टी के पहले महकावे वालमी की रामायन की रचना स्थली के रूप में जाना जाता है कभी निर्जन जंगल रहे इस स्थल पर आज विकास की छाप पड़ने लगी है सीता मडी की पावन धती पवित्र गंगा तट के किनारे स्थित है यहां पर स्थित गंगा तट पर वट प्रिक्ष की आयू का अब तक कोई अंदाजा नहीं लगाया जा सका है जो माता सीता की यादों को सालों से समयटे हुए है वहीं सीता मडी महरसी वालमिकी के प्रबंधक पोत्र ग्यानी कुमार ने बताया कि कवितावली में सपस्ट वर्नन है वो स्वामी तोसी दास जी ने कवितावली के 138 कविताओं में सीता समाहित स्थलका वर्नन करते हुए सीता मडी का उल्लेक किया है इसमें विपट महीप सुर सहीत समीप सोहेल सीता वट उपेखद पुनित होत पात की इसका अर्थ जहां की छाया कस पर्स होते ही शरीर का ताप शांत हो जाता है वो व्रिक्ष राज सीता वट गंगा के तट पर सुभायमान है इसके दर्शन मात्र से सारे पापू का नाश हो जाता है यह बहर्च बालमीग की आश्रम माता जान की लोकुष जन्मस्थली यहां पे बालमीग जी ने आदिकभी बालमीग जी ने संस्कृत में रामाड की रशना की थी वहां पे जैसे कवितावली में तुलसी दास द्वारा विल्चित कवितावली के उत्तर कांड के 133 हमें दोहे पे यह लिखा हुआ है जहां बालमी की भय ब्याधते मुनिंद्र साध हुमरा मरा जपे सिकसाद की सीय को निवास लवकुस को जनम्थल तुलसी छुट चाहताप गरेगात की विटप महीप सुरसमीप सोहे सीतावड देखत पुनीत होतपात दिगपूर बारिपूर बीच बिलसत भूम अंकित जोजान की चरन जलजात की इन दो गाओं का प्रमाड दिया उन्होंने जो कि डिग इधर पड़ेगा और बारिपूर इधर पड़ेगा इन दोनों गाओं के बीच में और तमसा नदी किसी समय इस तरफ तमसा बहती थी इस तरफ गंगा और भौगोलिक परिवर्तन समय समय पे होता रहता है जो भौग हजार-दोहजार संख्या में आते रहते हैं लोग है कि असार सुधी अश्टमी नौमी दसमी तिन दिन का मेला होता है जन्मुत्रे जो एक प्रमड़ा पराणिक बड़िच्छ है यह लगभग पांसो वरस का इस बड़िच्छ का प्रमाट तुलसी दास ने दिया है यह पाल यह जो कि सीता वट वर्णन के नाम से जाना जाता है सीता वट के नाम से जाना जाता है स्ट्रीट बस के लिए भदोही से नितेश श्रवास्तो की रिपोर्ट देश दुन्या की खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहे स्ट्रीट बस यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें धन्यवाद